लोजपा के संस्थापक और पूर्व केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान की जन्म जयंती पर लोक जनशक्ति पार्टी के दोनों गुटों की तरफ से शक्ति प्रदर्शन किया जाना है। लोक जनशक्ति पार्टी के संस्थापक रामविलास पासवान की जन्म जयंती के अवसर पर ही चिराग पासवान अपना आशीर्वाद यात्रा शुरू करेंगे, तो दूसरी तरफ उसी दिन pashupati paras की तरफ से दस हजार लोगों को भोज कराने की योजना बनाई गई है। कुल मिलाकर चाचा और भतीजा की तरफ से एक प्रकार का शक्ति प्रदर्शन किया जा रहा है, जहां दिखाया जाना है कि जनता का समर्थन किसके साथ है। अगर pashupati paras की बात करें तो निश्चित तौर पर उनके साथ पार्टी के सांसद हैं, लेकिन जमीन पर जब आप जाएंगे तो पार्टी का आम कार्यकर्ता, पार्टी को चुनाव के समय वोट देने वाला मतदाता खुलकर चिराग पासवान के समर्थन में बोल रहा है, जो यह बताने के लिए काफी है कि भले ही pashupati paras की तरफ से जो भी दावा किया जाए, लेकिन उनके साथ पार्टी को वोट देने वाला आम मतदाता नहीं जा रहा है। चिराग पासवान के आशीर्वाद यात्रा को लेकर किस प्रकार से तैयारी चल रही है और pashupati paras के भोज को लेकर क्या कुछ तैयारी चल रही है, उसके बारे में आगे बातचीत करेंगे। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन का विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। हमारा यह वीडियो हंगर हेकर्स के द्वारा स्पॉन्सर किया गया है। हंगर हेकर्स पटना के अनीसाबाद में स्थित एक कैफे है, जहां आपको फास्ट फूड और अनेक प्रकार के शेक्स मिलते हैं, बाकी जगहों से बहुत ही कम दाम में। इनका खाना हाइजेनिक और शानदार क्वालिटी का भी होता है, तो एक बार आप वहां जाकर देख सकते हैं। अब वापस आते हैं चिराग पासवान और pashupati paras पर। एक बात तो तय है कि भारतीय जनता पार्टी चिराग पासवान के साथ खुलकर खड़ी नहीं हो सकती है, क्योंकि अगर भाजपा को चिराग के साथ खड़ा होना होता तो अब तक वह ऐसा कर देती। भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी के बारे में चिराग पासवान चाहे जितना अच्छा ख्याल रखते हो, लेकिन चुनाव के वक्त और फिलहाल की स्थिति को देखकर लगभग साफ हो गया है कि भारतीय जनता पार्टी चिराग के बारे में ऐसा कुछ नहीं सोचती। आपको याद होगा कि जब रामविलास पासवान के निधन के बाद राज्यसभा की सीट खाली हुई थी, तब उनकी पत्नी और चिराग पासवान की मां रीना पासवान को लेकर चर्चा चल रहा था कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से उन्हें राज्यसभा की सीट खाली सीट पर भेजा जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। उस समय लोक जनशक्ति पार्टी की तरफ से खुलकर अपनी महत्वाकांक्षा को भाजपा के सामने भी रखा गया था, लेकिन भाजपा ने इसे दरकिनार कर दिया। चुनाव के वक्त आपको याद होगा कि किस प्रकार से चिराग पासवान को भारतीय जनता पार्टी की बी टीम कहा जा रहा था। खुद जदयू के नेता दबी जुबान इस बात को बोल रहे थे कि चिराग पासवान और भारतीय जनता पार्टी के बीच समझौता हुआ है। मुझे नहीं पता कि वाकई चिराग ने उस चुनाव में क्या सोचकर अकेले चुनाव मैदान में उतरने का फैसला लिया था, लेकिन इतना तो साफ हो गया है कि भारतीय जनता पार्टी चिराग को अपना समझती ही नहीं। जब लोक जनशक्ति पार्टी के अंदर टूट हुई तब भाजपा के किसी भी बड़े नेता ने अपने मुंह से एक शब्द नहीं निकाला। आज चिराग पासवान दिल्ली में अकेले हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के किसी नेता के पास इतना वक्त नहीं कि वह चिराग पासवान से एक बार बात कर सके। शायद पार्टी में जब अनहोनी की खबर आई होगी तब चिराग पासवान को लगा होगा कि भारतीय जनता पार्टी उनके साथ खड़ी रहेगी, लेकिन उनका भ्रम तब टूटा जब चाचा pashupati paras पटना में सांसदों के साथ बैठकर खुद को पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष घोषित कर देते हैं, तब भी भारतीय जनता पार्टी की तरफ से मुंह नहीं खोला गया।
अब केंद्र की मोदी सरकार में pashupati paras के मंत्री बनने की सुगबुगाहट तेज हो गई है। अगर pashupati paras केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल हो जाते हैं तब चिराग को यह समझ लेना होगा कि राजनीति किसी के भरोसे रहकर नहीं हो सकती है। राजनीति में खुद के लिए रास्ता तैयार करना पड़ता है, ना कि कोई दूसरा आपके लिए रास्ता बनाकर देता है। चिराग पासवान की आशीर्वाद यात्रा की बात करें तो प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी को इस आशीर्वाद यात्रा की पूरी जिम्मेदारी सौंपी गई है। राजू तिवारी इस बात की जिम्मेदारी संभाल रहे हैं कि किस प्रकार से यात्रा शुरू होगी और किस प्रकार से बिहार के हर गांव में चिराग पासवान पहुंचेंगे, वहां ग्रामीणों के ग्रामीणों से मुलाकात करेंगे, उनसे बातचीत करेंगे और फिर अपने पक्ष में जन समर्थन मांगेंगे। प्रशासन से इस बात की इजाजत मांगी जा रही है कि चिराग पासवान जब गांव में जाएंगे तब कोविड प्रोटोकॉल के तहत ग्रामीणों के साथ मीटिंग रखी जाएगी। चिराग की यात्रा का खाका तैयार हो चुका है और अब चिराग पटना में पहुंचते ही 5 जुलाई को सीधे हाजीपुर जाएंगे और फिर वहीं से आशीर्वाद यात्रा की शुरुआत होगी। दूसरी तरफ चाचा pashupati paras 5 जुलाई को 10,000 लोगों को भोज कराने का इंतजाम कर रहे हैं। उनकी तरफ से भी प्रशासन से इस बात की इजाजत मांगी जा रही है कि कोविड प्रोटोकॉल के तहत भोज कराने की इजाजत दी जाए। फिलहाल सबकी नजर चिराग पासवान की आशीर्वाद यात्रा पर टिकी है और अगर चिराग पासवान की आशीर्वाद यात्रा सफल होती है तो यह उनके राजनीतिक जीवन का सबसे अहम हिस्सा होगा। फिलहाल वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। आगे जो कुछ नई जानकारी आएगी उसे हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। अगर वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए और अगर Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हैं फ्यूचर रसिया और मैं मोहित कुमार सिंह। धन्यवाद।